तो भाई बहुत ही धांसू Whatsapp की ट्रिक्स और कुछ नई अपडेट्स लेके आया हूं। दिल तो कर रहा था कि इन अपडेट को या ट्रिक्स को आपको फेस कैम करके दिखाऊं, लेकिन दोस्तों कुछ मजबूरियां भी होती हैं यार। लेकिन 2021 से पहले हम फेस कैम लाजमी करेंगे, फेस कैम वीडियोस करा करेंगे। तो आज की इस Video Mein मैं कुछ न्यू ट्रिक्स लेके आया हूं, न्यू अपडेट लेके आया हूं। आप लोग इन अपडेट या ट्रिक्स के बारे में नहीं जानते क्योंकि ये अभी अभी आई हैं, अभी बिल्कुल अभी अभी पहुंची हैं। जी हाँ, Whatsapp में। तो तो ये कौन सी ट्रिक्स हैं उसको बताने से पहले आप लोगों को एक बात बता दूं, अगर चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके साथ में बेल को दबा के आल पे क्लिक कर लो ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिल जाए। तो बिना किसी देरी के Video को स्टार्ट करते हैं। तो बात करते हैं दोस्तों पहले नंबर की ट्रिक की। अब ये ट्रिक क्या है, कई दफ़ा आपको वैसे सोते हुए या जागते हुए या उठे बैठे कभी ख्याल आता होगा कि यार जो ये Whatsapp की जो स्क्रीन है हम स्क्रॉल करके अपनी दूसरे फ्रेंड्स की चैट को देखते हैं, जिनसे हम कम चैट करते हैं उनकी चैट नीचे चली जाती है तो हम स्क्रॉल करके देखते हैं। या किसी का अगर स्टेटस कोई अपडेट होता है, अगर हम उसको देखना चाहते हैं, अगर किसी ने ज़्यादा स्टेटस अपडेट किए हुए हैं तो उसको भी हम स्क्रॉल डाउन करके देखते हैं। कोई ऐसी ट्रिक होगी क्या कि हम लोग एक ही दफ़ा में पूरी चैट को स्क्रीन पे देख लें, या जितने भी स्टेटस लग जाएं 100-200 स्टेटस हम उसको एक ही स्क्रीन में देख लें। जी हाँ दोस्तों, इसके लिए भी एक ट्रिक है। आप लोग अगर वो ट्रिक अप्लाई करते हैं तो होगा क्या, जितनी भी ये नीचे चैट गई हुई है ये आप एक ही स्क्रीन पे देख पाएंगे। उसके लिए आप लोगों ने क्या करना है, सबसे पहले आपने अपनी सेटिंग को ओपन कर लेना है। तो मैं अपनी सेटिंग को ओपन कर लेता हूं। सेटिंग को ओपन करने के बाद दोस्तों इधर आपने डेवलपर ऑप्शन में जाना है। अगर किसी का डेवलपर ऑप्शन नहीं आ रहा तो मैंने आपको बताया हुआ है कि आपने बिल्ड नंबर पे जाना है, 7 दफा टैप करना है, आपका डेवलपर ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद आपने अपने डेवलपर ऑप्शन को ओपन कर लेना है। डेवलपर ऑप्शन में आने के बाद दोस्तों आप लोगों ने एक सेटिंग को ऑन करना है। इस सेटिंग का नाम है मिनिमम विड्थ। तो इधर से मैं फाइंड कर लेता हूं मिनिमम विड्थ सेटिंग को। ये रही दोस्तों मिनिमम विड्थ सेटिंग, आपने इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इधर लिखा हुआ है 411, आपने इसको कट कर देना है। जितना नंबर आप लोग इंक्रीज करेंगे इतनी ही स्क्रीन आपकी बड़ी हो जाएगी, आपको सब कुछ नजर आएगा। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों मैं इधर 500 कर देता हूं। 500 को करने के बाद ओके कर देता हूं। जैसे ही मैं ओके करूंगा तो मेरे मोबाइल की स्क्रीन जो है देख सकते हैं, पहले इधर मैं कम देख सकता था, इसका स्केल बड़ा हो गया है। अब मैं अपनी Whatsapp को ओपन कर लेता हूं। जैसे ही मैंने Whatsapp को ओपन किया अब मुझे स्क्रॉल करने की जरूरत नहीं है। देख सकते हैं सारी चैट इधर आ गई है। अगर मैं नंबर को इंक्रीज करूंगा, 500 की जगह 600 करूंगा तो मुझे ये सब कुछ नजर आने लग जाएगा। इस तरह दोस्तों इस ट्रिक का यूज करके आप लोग अपने मोबाइल की जो स्क्रीन का स्केल है उसको इंक्रीज कर सकते हैं और आप लोगों को स्क्रॉल करने की जरूरत नहीं है।
आपको सब कुछ नजर आ जाएगा। तो बात करते हैं दोस्तों इधर दूसरे नंबर की ट्रिक की। बेसिकली ये एक ट्रिक नहीं है, ये Whatsapp में न्यू अपडेट आई है। इस अपडेट का बहुत सालों से इंतजार था। बहुत पहले इंटरनेट पे इस अपडेट के बारे में बातें हो रही थी कि ये Whatsapp की अपडेट आ गई है, अपडेट आ गया है, लेकिन ऐड नहीं हुई थी। लेकिन दोस्तों ये जो अपडेट है Whatsapp में आज ऐड हो चुकी है। इसको यूज करने के लिए सबसे पहले मैंने अपनी फ्रेंड की चैट को ओपन किया, उसके बाद उसकी प्रोफाइल में गया तो इधर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा डिसअपीयरिंग मैसेज का। ये न्यू ऐड हुआ है। अब दोस्तों इसका क्या फायदा है, इसको अगर आप इधर से ऑन कर देते हैं तो इसका अब क्या फायदा होगा। अगर मैं इधर से इसको ऑन कर दूंगा और ऑन करने के बाद बैक चला जाऊंगा तो मेरे फ्रेंड के इधर एक टाइम सेट हो जाएगा। देख सकते हैं एक घड़ी आ गई है। अब इसका क्या फायदा होगा, अगर मैं इसको मैसेज करता हूं, मैसेज करने के बाद अगर ये सात दिन के अंदर रीड कर लेता है या नहीं रीड करता तो ये मैसेज ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा, डिसअपीयर हो जाएगा। काफी कमाल का ये ऑप्शन है। बहुत से लोग इस ऑप्शन से परेशान भी हैं कि ये क्यों आ गया है, लेकिन दोस्तों बहुत कमाल का ऑप्शन है। मैं आपको बताता चलूं कि इस इस ऑप्शन का आप लोग यूज उस बंदे के लिए कर सकते हैं, उस बंदे की चैट के लिए कर सकते हैं जिसको आ, जिस बंदे पे आपको यकीन नहीं है। आप लोगों के मैसेजेस वो एज अ प्रूफ के तौर पे रख लेता है। तो आप लोगों ने करना क्या है, इस डिसअपीयरिंग को ऑन कर देना है। अब आप कोई भी मैसेज उसकी चैट अब आप कोई भी मैसेज उसको सेंड करेंगे, सात दिन के अंदर अंदर वो ओवरऑल चैट ऑटोमेटिक डिसअपीयर हो जाएगी। तो बात करते हैं दोस्तों इधर तीसरे नंबर की अपडेट की। ये भी एक Whatsapp की न्यू अपडेट आई है। पहले क्या होता था, अगर आप लोग वॉलपेपर सेट करते हैं, जैसे कि ये बैकग्राउंड में वॉलपेपर आप रेड कलर का देख रहे हैं, जब आप सेट करते थे तो ओवरऑल Whatsapp की चैट पे ये अप्लाई हो जाता था, मतलब जितनी भी आपके मोबाइल में चैट्स हैं उन पे ये वॉलपेपर अप्लाई हो जाता था। लेकिन अब Whatsapp ने एक न्यू अपडेट दिया है, अगर आप लोग किसी स्पेसिफिक चैट के लिए स्पेसिफिक वॉलपेपर का यूज करना चाहते हैं तो आप लोग कर सकते हैं। उसके लिए सिंपल आपने क्या करना है, थ्री डॉट में जाना है। थ्री डॉट में जाने के बाद वॉलपेपर में जाना है। वॉलपेपर में जाने के बाद जो भी आप वॉलपेपर सेलेक्ट करना चाहते हैं, फॉर एग्जाम्पल दोस्तों मैंने ये ओपन कर लिया। फॉर एग्जाम्पल ये वाला वॉलपेपर मैं इस चैट के लिए सेट करना चाहता हूं तो इसको मैंने सेलेक्ट किया। उसके बाद आपने सेट वॉलपेपर पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद सिंपल दोस्तों ये आपसे पूछेगा कि आप लोग इसको ओवरऑल चैट पे अप्लाई करना चाहते हैं या सिर्फ स्पेसिफिक इस चैट पे अप्लाई करना चाहते हैं। तो मैं स्पेसिफिक चैट को सिलेक्ट कर लेता हूं। मैंने सेलेक्ट कर लिया, देख सकते हैं वॉलपेपर चेंज हो गया है। अगर मैं बैक जाता हूं, किसी और की चैट को ओपन करूंगा तो देख सकते हैं उसका वॉलपेपर रेड ही है। लेकिन अगर मैं इस फ्रेंड की चैट को ओपन करूंगा तो इसका ये वॉलपेपर है। इस तरह दोस्तों इस अपडेट का यूज करके आप लोग स्पेसिफिक बंदे के लिए स्पेसिफिक वॉलपेपर चूज कर सकते हैं। बात करते हैं इधर चौथे नंबर की ट्रिक की। अब ये ट्रिक क्या है, आप लोग चाहते हैं कि मैं Whatsapp को ओपन ना करूं लेकिन जिस बंदे का भी मैसेज आए मुझे स्क्रीन पे ही शो हो जाए कि क्या मैसेज आया है। तो उसके करने के लिए आप लोगों ने सबसे पहले अपने विजिट्स को ओपन कर लेना है। विजिट्स को ओपन करने के बाद दोस्तों आप लोगों ने विजिट्स में जाना है। उस विजिट्स में जाने के बाद इधर से आपने अपनी Whatsapp को फाइंड कर लेना है। तो मैं अपनी Whatsapp को फाइंड कर लेता हूं। तो ये रही दोस्तों मेरी Whatsapp। अब मैंने क्या करना है, मैंने इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसको होल्ड करना है। होल्ड करने के बाद स्क्रीन पे ले आना है।
अब मुझे कोई भी व्हाट्सएप पे मैसेज आएगा तो वो मुझे इधर शो हो जाएगा, मुझे अपनी व्हाट्सएप को ओपन करने की जरूरत नहीं है। आप लोग इसको रिसाइज भी कर सकते हैं, आप लोग इधर से ही रीड कर सकते हैं कि किसका मैसेज आया है। बात करते हैं इधर पांचवें नंबर की अपडेट की। ये एक ट्रिक नहीं है, ये बल्कि एक अपडेट व्हाट्सएप में आया है। अब आपकी व्हाट्सएप में कुछ न्यू इमोजी ऐड किए गए हैं जिनका आप लोग अपनी चैट में यूज कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों ये इमोजी पहले नहीं थे, तो आपकी व्हाट्सएप में कुछ न्यू इमोजी कमाल कमाल के ऐड हुए हैं, तो आप लोग इन इमोजी को फाइंड कर सकते हैं इधर से। काफी इमोजी पहले नहीं थे इधर, लेकिन अब अगर आप लोग अपनी व्हाट्सएप को अपडेट करते हैं तो ये इमोजी आपको इधर देखने को मिल जाएंगे, जिससे आप लोग अपनी व्हाट्सएप की चैट को और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। ये थी कुछ व्हाट्सएप की ट्रिक्स और अपडेट। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करे बिना मत जाना, और चैनल को तो सब्सक्राइब आपने अभी तक कर ही लिया होगा। मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट Video Mein, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।